Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं bhavna और आज मैं आपके लिए एक रिक्वेस्टेड video लेके आई हूं। बहुत लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि मैं एक heavy hair oiling के ऊपर भी वीडियो बनाऊं, तो आज मैं आपके साथ वही शेयर करने वाली हूं। और जो मुझे पहली बार देख रहे हैं, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। नीचे एक रेड कलर का बटन है, उसे प्रेस करिए, साथ में एक बेल आइकन है, उसको भी ज़रूर प्रेस करिए ताकि इन फ्यूचर मेरी कोई भी नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो पाए और आप वो वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हेयर oiling को स्टार्ट करने से पहले आपको अपने बालों को अच्छी तरह से कोम कर लेना है, मतलब डिटैंगल कर लेना है। अगर आप अपने बालों को डिटैंगल नहीं करोगे सो वो ऑयलिंग करते वक्त उलझेंगे और उतने ही ज़्यादा टूटेंगे। सो मेक श्योर आप हेयर oiling करने से पहले अपने बालों को अच्छी तरह से डिटैंगल कर लें। सो, सबसे पहले मैं अपने हेयर्स को कोम करने के बाद मिडिल पार्टीशन कर लूँगी और ऑयलिंग के लिए मैं यहाँ पर पैराशूट की 100 ml की बॉटल ले रही हूँ। मिडिल पार्टीशन करने के बाद मैं इसको मिडल से इसलिए स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि जो हेयर oiling है वो मैं डायरेक्टली बॉटल से कर रही हूँ, ना कि कॉटन के थ्रू। सो मे बी हो सकता है वो जो मैं ऑयल डाल रही हूँ वो इधर उधर स्प्रेड हो जाए, सो वो मेरे हेयर्स में ही रहे, इसलिए मैं मेक श्योर कर रही हूँ कि मैं मिडल से स्टार्ट करूँ। अगर मैं ईयर्स के कॉर्नर से स्टार्ट करती तो मे बी हो सकता है कि वो मेरे ईयर्स के साइड में या नेक पे वो स्प्रेड हो जाता। सो मैं यहाँ पर पार्टीशन करते हुए थोड़ा साइड की मांग निकालते हुए ऑयल को और डाल रही हूँ और मेक श्योर कि आप सेकेंड मांग निकालने से पहले उसको अच्छी तरह से एब्जॉर्ब होने दें। जितना जल्दी एब्जॉर्ब होगा उतना ज़्यादा आप ऑयल यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो मैं पहले उसको अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर रही हूँ, उसके बाद एक और पार्टीशन कर रही हूँ, वहाँ पर ऑयलिंग करूँगी और उसको भी अच्छी तरह से मसाज करूँगी। आपको यहाँ पर हार्ड हाथों से मसाज नहीं करनी है क्योंकि ये जो समर का सीज़न है यहाँ पे हमारे हेयर्स में स्वेटिंग होती है, बहुत ही डर्ट पॉल्यूशन लगता है, इस वजह से हमारे हेयर ब्रेकेज ज़्यादा होते हैं। तो मेक श्योर आप लाइट हैंड से ही मसाज करें। अगर आप ज़्यादा टाइटली मसाज करोगे, हार्ड मसाज करोगे सो आपके बाल ज़्यादा टूटेंगे, इसलिए आप हमेशा कोशिश करें आप लाइट हैंडेडली ही मसाज करें। और यहाँ पर coconut oil मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। ये एंटी फंगल है, आपको गर्मियों में हो सकता है आपके हेयर्स में डैंड्रफ फंगस की इन्फेक्शन हो सकती है, तो ये उस इन्फेक्शन को भी रोकता है। दूसरा, आपके बालों को बहुत अच्छी तरह से नरिश करता है और आपके बाल अगर नरिश्ड रहेंगे सो आपका ब्रेकेज भी कम होगा, स्प्लिट एंड्स भी कम होंगे। सो इसलिए मैंने यहाँ पर coconut oil यूज़ किया है। आप अपने coconut oil में एसेंशियल ऑयल्स भी डाल सकते हो और अगर एसेंशियल ऑयल्स भी आपके पास नहीं है तो विटामिन ई के कैप्सूल्स भी आप इसमें डाल सकते हो ताकि आप विटामिन ई का भी आप यहाँ पर बेनिफिट्स ले सकें। अब आप देख सकते हो मेरे फ्रंट हेड की हाफ हिस्से में अच्छी तरह से मसाज हो चुकी है। अब मैं अपोजिट साइड में इसके मसाज करूँगी।
मेक श्योर कि जो आप जितना भी लिटिल अमाउंट में ऑयलिंग कर रहे हो या आप फिफ्टी एम एल ले रहे हो उसको अच्छी तरह से मसाज करिए ताकि आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो अच्छा रहे आपके हेयर्स का, तभी आपके जो बाल हैं वो हेल्दी रहेंगे। एंड मैं फ़र्स्ट टाइम ये ट्राई कर रही हूँ hundred एम एल की ऑयलिंग। मैं कभी इतनी oiling hair oiling नहीं करती, बट ये आ, मेरे जो कमेंट्स आए थे कि मैं ये ट्राई करूँ, इसलिए मैं इसको ट्राई कर रही हूँ और मैं भी देखना चाहती हूँ इसका क्या रिज़ल्ट रहता है। सो चलिए इस वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। मेरे फ्रंट पोर्शन की हेयर oiling अच्छी तरह से हो चुकी है। अब मैं बैक पोर्शन की भी हेयर oiling करूँगी। मैंने अपने स्कैल्प पे अच्छी तरह से ऑयल लगा लिया है। मैं यहाँ पर अपने स्कैल्प को थोड़ी सी मसाज करूँगी ताकि जो मेरा ऑयल है वो अच्छी तरह से मेरे स्कैल्प में एब्जॉर्ब हो जाए। मसाज करने के बाद अब बारी आती है मेरे हेयर स्ट्रैंड्स की। मैं अपने हेयर स्ट्रैंड्स पर भी ऑयलिंग करूँगी। एंड हेयर ऑयल लगाने के बाद आप इसको रब नहीं करिए, आप इसको ऐसे डैप करिए ताकि आपका जो हेयर ऑयल है वो अच्छी तरह से स्प्रेड हो जाए। अगर आप अपने हेयर स्ट्रैंड्स को अगर रब करेंगे तो आपके ज़्यादा चांसेस होते हैं आपके स्प्लिट एंड्स होने के, क्योंकि आपके क्यूटिकल्स जो होते हैं वो ओपन हो जाते हैं, इस वजह से आपके स्प्लिट एंड्स हो जाते हैं और बाल बहुत ही ज़्यादा फ्रीजी लगते हैं।
जब स्कैल्प में ऑयल अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए उसके बाद मैं थोड़ा सा ऑयल दोबारा लगाऊंगी और उसको फिर अच्छी तरह से मसाज करूंगी। मेनली मसाज का काम होता है आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा करना। मसाज के साथ साथ आपके हेड पे जो एक्यूप्रेशर पॉइंट्स होते हैं आप उनको भी अच्छी तरह से प्रेस करिए ताकि वो एक्टिवेट हो सकें। उनसे आपका जो हेयर फॉल है, आपके हेयर ब्रेकेजिंग है, वो भी काफ़ी हद तक अच्छी रहती है। आपके बाल हेयर ब्रेकेज नहीं होती, हेयर फॉल नहीं होता, बल्कि आपकी हेयर ग्रोथ भी अच्छी होती है अगर आप अपने एक्यूप्रेशर पॉइंट्स पर काम करते हो। ऑयलिंग के साथ साथ आप head massage भी करते रहिए। आपको लगभग ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स तक head massage करनी चाहिए अगर आप heavy oiling कर रहे हैं तो। head massage आपको बहुत रिलैक्सिंग फीलिंग देता है, आपका हेडेक वगैरह होता है उसमें भी काफ़ी रिलीफ देता है आपको। एंड ये टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आप अपने हेयर ऑयल को कितनी देर तक स्कैल्प पर रखना चाहते हैं। मैं बस एक से दो घंटे अपना हेयर oiling रखती हूँ, उसके बाद मैं अपना हेयर वॉश कर लेती हूँ। बहुत लोग ओवरनाइट रखते हैं अपना हेयर ऑयल, बट मैं उस चीज़ में बिलीव नहीं करती।
सॉरी, वो मेरा चॉइस है, बट uh, मैं सिर्फ एक दो घंटे बाद अपना जो हेयर ऑयल है मैं उसको रिमूव कर दूँगी एंड अपना हेयर वॉश कर लूँगी। अपने बालों में अच्छी तरह से head massage करने के बाद आप अपने हल्के हाथों से अपने बालों को डिटैंगल कर लीजिए, ताकि कोई भी अगर टैंगल उसमें आ गई हो तो वो खुल जाए। उसके बाद मैं यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दे रही हूँ कि आप ऑयलिंग के बाद क्या हेयर स्टाइलिंग कर सकते हैं। जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है ये कि आप अपना दो पार्टीशन करके आप वहाँ पर अपनी रेगुलर ब्रेड बना लीजिए। और मैं ब्रेडिंग बहुत ही ज़्यादा कम करती हूँ, इसलिए मैं आपको सेकंड ऑप्शन भी दे रही हूँ कि आप अपना एक हाई बन बना लीजिए। बस आपको कुछ नहीं करना, आपको अपना हाई पोनी जैसे आप बनाते हो ऐसे पोनी करके आपको अपने बालों को रोल करते जाना है राउंड राउंड, और उसके बाद एक क्लचर लगा लीजिए। सो, आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने अपना हेयर वॉश कर लिया है और मेरे बाल बहुत ही ज़्यादा सिल्की स्मूथ हो गए हैं एंड कोई भी टेंगल नहीं है। मैंने अभी कोई भी कोम यूज़ नहीं किया है और आप देख सकते हो मेरे बाल डिटेंगल्ड हैं। सो, मुझे इसका रिज़ल्ट काफ़ी पसंद आया। सो, ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए, मेरे चैनल को SBSCRIBE करिए और मिलती हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।